हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। Recruitment आ रही है दोस्तों अमेज़न की तरफ से, थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा। Recruitment दोस्तों दो हैं, पहली जो है ये है Sales Associate के लिए और दूसरी जो है ये है मैनेजर कस्टमर सर्विस के लिए। दोनों ही Recruitment में जो है वो थोड़े बहुत डिफरेंसेस हैं, दोनों के बारे में हम लोग डिटेल में जो है वो बात करेंगे कि कौन-कौन एलिजिबल है, कैसे आवेदन करना है। फिलहाल शुरुआत में ही बता देता हूँ कि ये जो सेल्स मैनेजर की Recruitment है, माफ़ कीजिएगा Sales Associate की, इसमें जो है वो फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। और जो मैनेजर की Recruitment है कस्टमर सर्विस में, उसमें अगर आपके पास किसी तरह का एक्सपीरियंस है दो से तीन साल तक का, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों दोनों की लोकेशन भी अलग-अलग है। मैनेजर की लोकेशन जो है वो हैदराबाद में है और कर्नाटका में रहेगी Sales Associate की पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे जो है अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। फिर आपको क-, कमेंट सेक्शन में आके जो है वो दोबारा से क्वेश्चंस नहीं पूछने पड़ेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आपको जो है वो सारी चीज़ें समझ में आ जाएं। एक एक करके हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रेशर्स के लिए Sales Associate की ये पोस्ट है। जॉब लोकेशन आपकी कर्नाटका में रहेगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप कहीं और से अप्लाई नहीं कर सकते, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडिया की किसी भी स्टेट से आते हैं तो अगर आप जो है वो काम करना चाहते हैं कर्नाटका में तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं, लेकिन जो मेन चीज़ है वो यही है कि आपके कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं वो अच्छे होने चाहिए। और जब भी यहाँ पे एक्सपीरियंस मेंशन नहीं करा जाता है तो उसका सीधा मतलब यही होता है कि यहाँ पे जो है वो फ्रेशर्स लोगों को ज़्यादा मौका देने वाले हैं। तो ऐसा मौका चूकना नहीं चाहिए और ज़रूर इसमें अप्लाई करिएगा। अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट के थ्रू जो है वो होगी, क्योंकि काफ़ी सारे जो है मुझे कमेंट्स भी आते हैं जिसमें उन्होंने बोला है कि सर, अ, ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट एक तरह का जो है वो लिया गया, चीज़ें पूछी गई, लेकिन उसके बाद उनके साथ कैसे कम्युनिकेट करें। तो उसके बाद आपको कम्युनिकेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी सिलेक्शन होती है, अगर उनको लगता है कि आप इस जॉब को करने के काबिल हैं, तो वो खुद अपनी तरफ से आपको जो है वो ईमेल करेंगे, आपको उनको ईमेल करके पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो ये इस क्वेश्चन का जो है वो आंसर है। उसके अलावा दोस्तों बेसिक क्वालिफिकेशन उन्होंने साफ बताया है कि आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए ई कॉमर्स की, अगर है तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात करें यहाँ पे, अ, क्वालिफिकेशन की तो बैचलर डिग्री कर रखी है किसी भी डिसिप्लिन में, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। एमबीए है, एमबीए वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी डिसिप्लिन में आपने, अ, मास्टर्स कर रखी है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। बीबीए वाले अप्लाई कर सकते हैं, इवन बीए वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बीकॉम वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आपको बता दिया, सैलरी के बारे में यहाँ पे नहीं बताया गया। और अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो यहाँ पे आपको सैलरी अच्छी खासी मिल सकती है, थर्टी थाउजेंड के आसपास तक सैलरी जो है वो हो सकती है। और अमेज़न जैसी कंपनी में अगर आपको काम करने का मौका मिलता है तो सैलरी जो है उसमें अच्छी ही आपको मिलेगी। तो ये दोस्तों फ्रेशर्स के लिए Recruitment थी। अब हम बात करते हैं मैनेजर की पोस्ट के लिए, यानी कि जिन लोगों के पास एक्सपीरियंस है उन लोगों को जो है वो किस में अप्लाई करना है। तो मैनेजर की ये रिक्रूटमेंट है, हैदराबाद में जॉब लोकेशन जो है वो रहेगी। कस्टमर सर्विस का एक्सपीरियंस है दो से तीन साल तक का, तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। कस्टमर सर्विस जो है काफ़ी लोग इसके बारे में ऑलरेडी जानते हैं, नाम से क्लियर हो जाता है कि आपका काम क्या रहने वाला है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ पे आपके अच्छे होने चाहिए, प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए आपकी एक्सेल में, एमएस ऑफिस टूल्स की जानकारी होनी चाहिए, एमएस की जितनी भी जो सॉफ्टवेयर्स वगैरह हैं वो आपको चलाने आने चाहिए, एक्सेल आपको आना चाहिए, आपको जो है वो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो है उसकी जानकारी होनी चाहिए, यानी कि आपको जो है अपना डाटा जो है वो एनालाइज करना आना चाहिए। अगर है आप पे ये काबिलियत तो आप ज़रूर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दो से तीन साल तक का अगर आपके पास कस्टमर सर्विस का एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे सिलेक्शन के चांस जो है आपके हो सकते हैं। अगर बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की तो सेम सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, क्योंकि यहाँ पे जो है वो ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद अगर आपकी सिलेक्शन होती है फिर ही आपको जाना पड़ेगा हैदराबाद में। अगर आपकी सिलेक्शन नहीं होती है, आपका ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट नहीं होता है, आपको उनकी तरफ से कोई भी ईमेल नहीं आता, इसका सीधा मतलब यही है कि आपकी जो है वो सिलेक्शन नहीं हुई है, आपको शॉर्टलिस्टेड नहीं करा गया है, आपकी जगह कुछ और लोग हैं जिनको उन्होंने शॉर्टलिस्टेड करा है, उनमें से भी जो है वो कुछ ही लोगों को जॉब देते हैं। और सैलरी के बारे में यहाँ पे नहीं बताया गया, थर्टी थाउजेंड के आसपास मिनिमम जो है आपकी सैलरी हो सकती है अमेज़न में काम करने का मौका अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो। तो ये दोस्तों दोनों रिक्रूटमेंट है, दोनों ही रिक्रूटमेंट के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको रिक्रूटमेंट जो है वो अच्छी लगी है तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि इसमें आप जो है वो एलिजिबल नहीं है और आपको इसमें काम नहीं करना है तो आप हमारी दूसरी वीडियोस देख सकते हैं जो कि आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। तो यही दोस्तों लिखा गया है उनकी वेबसाइट पर। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कुछ जो है वो क्वेश्चंस हैं तो आप बिल्कुल हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं।